Hello Bachho, welcome to Sr classes. अभी की इस video में हम लोग पढ़ने वाले हैं 10th class chemistry का chapter नंबर 2 का पार्ट 4। ये इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होगा। वीडियो थोड़ा लंबा भले ही हो जाए लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर इस चैप्टर में से सबसे ज़्यादा सवाल कहीं से आता है तो वो इसी पोर्शन से आएगा जिसको अभी मैं यहाँ पे पढ़ाने वाला हूँ। ठीक है बच्चों, तो तकरीबन 4 से 5 मार्क्स आपके पूरे कंप्लीट हो जाएंगे अगर आपने इस वीडियो को पूरा अच्छे से देख लिया, स्टार्टिंग से लेके एंड तक। ठीक है, तो हमें जो पढ़ना है वो ये पढ़ना है कि लवण किसे कहते हैं। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे लवण कितने प्रकार के होते हैं। इसके बाद फिर ये पढ़ेंगे कि कुछ इंपॉर्टेंट लवण जो हमारे ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं वो कौन-कौन से हैं। ठीक है, तो आइए हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करते हैं लवण के डेफिनेशन से। लवण किसे कहते हैं? लवण को इंग्लिश में salt कहा जाता है। तो लवण वैसे आयनिक यौगिकों को कहा जाता है जो एक अम्ल और एक भस्म के अभिक्रिया के फलस्वरूप बनता है। ठीक है, फिर से सुनिए, लवण वैसे आयनिक यौगिकों को कहा जाता है जो एक अम्ल और एक भस्म के अभिक्रिया के फलस्वरूप बनता है। ठीक है, या तो फिर आप ऐसे भी कह सकते हो कि लवण वैसे यौगिकों को कहा जाता है जो अम्ल और भस्म के अभिक्रिया से बनता है। ठीक है, उसे जैसे देखिए मैंने यहाँ पे डेफिनेशन लिख रखा है, आप लोग चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पे लवण बनाने का बात करें तो एक अम्ल लेंगे और इस अम्ल का अभिक्रिया भस्म के साथ करा देंगे। ठीक है, अम्ल और भस्म के बारे में हम लोग बहुत डीप में जानकारी ले चुके हैं। तो इसके फलस्वरूप जो यौगिक बनता है उसमें से एक यौगिक लवण होता है और जो दूसरा यौगिक बनता है वो क्या बनता है? जल। तो हमें इसी के बारे में पढ़ना है। ठीक है, तो अब सवाल उठता है लवण कैसा होता है, कितने प्रकार का होता है। तो अम्ल और भस्म के गुण के आधार पे लवण को तीन हिस्से में बांटा गया है। ठीक है, जो सबसे पहला लवण होता है उसको कहा जाता है अम्लीय लवण। ठीक है, अब ये क्या होता है हम लोग देखते हैं, अम्लीय लवण। ठीक है, तो अम्लीय लवण तब बनता है जब एक प्रबल अम्ल की अभिक्रिया, प्रबल अम्ल भी लिखना था, जब एक प्रबल अम्ल की अभिक्रिया एक दुर्बल भस्म के साथ करा दिया जाए तब जो लवण बनेगा वो कैसा बनेगा? अम्लीय लवण बनेगा। ठीक है जी, अम्लीय लवण बनेगा और साथ ही साथ जल तो बनेगा ही बनेगा। ठीक है बच्चों, तो एक प्रबल अम्ल कौन सा, यहाँ पे अगर एग्जाम्पल का बात करें तो HCl ले लेते हैं और एक दुर्बल भस्म कौन सा ले लें, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड ले लें, ये हो जाएगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो इन दोनों की अभिक्रिया से जो बनेगा वो क्या बनेगा, मैग्नीशियम क्लोराइड बनेगा और साथ ही साथ थोड़ा सा पानी बनेगा। ये जो लवण है वो कैसा लवण है, अम्लीय लवण है। अम्लीय लवण किसे कहते हैं, मतलब इसमें अम्ल का थोड़ा बहुत गुण रह जाता है और अम्ल का गुण क्या है, स्वाद में खट्टा होना, पीएच मान 7 से कम होना, तो ये सारे के सारे गुण इस लवण में पाए जाते हैं। तो मतलब ये जो लवण है इसका पीएच मान अगर आप लोग देखोगे तो पीएच मान क्या होता है, 7 से कम होता है।
ठीक है बच्चों, तो इतना समझ में आ गया कि अम्लीय लवण किसे कहते हैं। दूसरा जो यहाँ पे लवण का प्रकार है वो कौन सा होगा, आप लोग समझ रहे होंगे, भास्मिक लवण। ठीक है बच्चों, तो ये देखिए अब हम लोग पढ़ेंगे भास्मिक लवण। तो भास्मिक लवण कैसे बनेगा? तो जब हम लोग एक दुर्बल अम्ल की अभिक्रिया प्रबल भस्म के साथ कराएंगे, मतलब इस बार भस्म का ताकत को बढ़ा देंगे, ठीक है, प्रबल भस्म के साथ कराएंगे तो जो यहाँ पे ये बनेगा लवण बनेगा वो कैसा होगा, भास्मिक लवण बनेगा। ठीक है, तो साथ ही साथ डेफिनेशन भी आप लोग लिखते चलिएगा, और जल तो बनेगा ही बनेगा। डेफिनेशन कैसे लिखोगे कि जब एक दुर्बल अम्ल की अभिक्रिया प्रबल भस्म से कराई जाती है तब जो लवण बनता है वो भास्मिक होता है। ठीक है, या तो फिर उससे उत्पन्न होने वाले बनने वाले लवण को भास्मिक लवण कहते हैं। ठीक है बच्चों, आप लोग इसका भी कोई एक एग्जाम्पल कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे एग्जाम्पल का बात करूँ तो देखिए H two C O three ले लेते हैं और इसका एक प्रबल भस्म के साथ अभिक्रिया करा देते हैं, सबसे प्रबल भस्म सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, तो क्या बनेगा, सोडियम का कार्बोनेट बनेगा। तो N A two C O three और साथ ही साथ क्या बनना है, जल बनना है। तो ये जो यहाँ पे लवण बना है ना, ये किस नेचर का है, भास्मिक नेचर का है। मतलब ये कि इसमें भस्म के गुण मौजूद रहेंगे। अगर आप इसका स्वाद करोगे, मतलब टेस्ट करोगे, तो ये कड़वा लगेगा। साथ ही साथ इसका जो पीएच मान होगा वो सात से क्या होगा, अधिक होगा। ठीक है, तो ये सारे गुण भी आप लोग लिखते चलोगे। ठीक, तो हम लोगों ने यहाँ पे दो प्रकार के लवण देखे। इन दोनों के बाद अब हम लोग देखेंगे लवण का तीसरा प्रकार। तो मैं इसे रब कर दे रहा हूँ, आप लोग इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर बढ़ते हैं आगे। तो जो लवण का तीसरा प्रकार है वो है सामान्य लवण। सामान्य लवण किसे कहते हैं, मतलब जो ना तो अम्लीय हो और ना ही भास्मिक नेचर का हो। ठीक है, तो ये बनता कैसे है, तो जब आप एक प्रबल अम्ल की अभिक्रिया एक प्रबल भस्म के साथ कराएंगे तब जो लवण तैयार होगा वो किस नेचर का होगा, सामान्य होगा। मतलब ये ना तो अम्लीय होगा ना ही भास्मिक नेचर का होगा, और साथ ही साथ जल तो बनेगा ही बनेगा थोड़ा सा। अगर इसका भी एग्जाम्पल हम लोग देखना चाहें तो क्या करें, एक प्रबल अम्ल लीजिए, एच सी एल ले लेते हैं, प्रबल अम्ल है, और एक प्रबल भस्म के साथ इसका अभिक्रिया करा देते हैं एन ए ओ एच के साथ। ठीक है, तो यहाँ पे जो बनेगा वो क्या बनेगा, sodium chloride और पानी। ये जो है ये किस तरह का लवण है, सामान्य लवण है। इसमें ना तो अम्लीयता पाई जाती है और ना ही क्षारीयता पाई जाती है। अगर आप इसका पीएच मान देखोगे, अब चूंकि ये सामान्य है तो इसका जो पीएच मान होता है वो कितना होता है, सेवन होता है। ठीक है बच्चों, इतना समझ में आ गया। तो हम लोगों ने देखे कि लवण किस प्रकार से बनाए जाते हैं, फिर लवण के प्रकार देखे, है ना, लवण का डेफिनेशन तो देखा ही। ठीक है जी, तो इतना सब कुछ देखने के बाद अब हम लोगों को ये देखना है कि कौन से ऐसे लवण हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं और उनके बारे में हमें जानना जरूरी है। ठीक है, तो कुछ ऐसे लवण हैं, पाँच से छः लवण हैं। ठीक है, तो आइए देख लेते हैं एक एक करके सभी को।
तो हम लोग जो यहाँ पे पढ़ने वाले हैं सबसे पहला लवण वो है sodium chloride, जिसको हम लोग नमक के नाम से जानते हैं। जो साधारण नमक हम लोग अपने डेली लाइफ में यूज़ करते हैं ना, खाना बनाने में, है ना, सब्जी वगैरह में डालते हैं, वो उसका नाम क्या है, sodium chloride. ठीक है जी। तो sodium chloride को साधारण नमक के नाम से जाना जाता है। अगर हम इसके सूत्र के बारे में बात करें तो एन ए सी एल होता है। ठीक है, ये इस तरीके से जिस तरीके से मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ना, ऐसे ही आप लोगों को लिखना है। मान लीजिए आपको कह दिया जाए कि sodium chloride क्या है, कैसे बनता है, तो बिल्कुल इसी तरीके से लिखना है कि sodium chloride साधारण नमक कहा जाता है, इसका सूत्र ये होता है। बनाने की विधि, बनाने की विधि यहाँ पे दो प्रकार से बनाया जाता है। एक तो प्रयोगशाला में बनाया जाता है। प्रयोगशाला में अभी हम लोगों ने देखा कि कैसे बनता है। जब एक अम्ल की अभिक्रिया प्रबल अम्ल यानी कि एच सी एल का अभिक्रिया किसके साथ करा देते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ करा देते हैं, तो जो बनता है वो क्या बनता है, sodium chloride और साथ ही साथ पानी बनता है। ठीक है, तो ये देखिए sodium chloride बन गया। तो प्रयोगशाला में इस तरीके से बनाया जाता है, लेकिन ये थोड़ा सा महंगा विधि है क्योंकि ये भी महंगा है और ये भी महंगा है, तो ये जो बनेगा वो थोड़ा सा कॉस्टली प्रोसेस है और हम लोग ना इतना खर्च ना करके बहुत ही कम खर्च में ये बना सकते हैं। ठीक है, तो जो व्यापारिक स्तर पे है ना नमक की बिक्री करने के लिए जो नमक बनाया जाता है वो इस तरीके से नहीं बनाया जाता है, उसको दूसरे तरीके से बनाते हैं। और वो तरीका है कि हम लोग समुद्र के पानी को क्या करते हैं, इकट्ठा करते हैं और फिर उस पानी का बाष्पीकरण कराते हैं, जिससे ये होता है कि पानी बाष्प बन के उड़ जाता है और पानी में मौजूद जो नमक है वो एक ढेले के रूप में है ना, ठोस के रूप में जमा हो जाता है। फिर उस ठोस को हम लोग लेके जाते हैं, उसको मतलब मशीन में डाल के पीसते हैं, एकदम महीन कर लेते हैं, फिर उसको पानी में डाल देते हैं। पानी में डालने से क्या होगा कि नमक के जो कण होंगे वो पानी में घुल जाएंगे और जो बालू के कण होंगे वो नहीं घुलेंगे। फिर आप उस पानी को छान लीजिए। जब पानी को छानोगे तो नमक के जो कण हैं वो पानी के साथ उस छन्ना पत्र से पार हो जाएंगे, लेकिन जो बालू के कण वगैरह है ना, जो ठोस अशुद्धि है, वो क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा छन करके। आप फिर से उस पानी को जिसमें नमक अभी मिला हुआ है उस पानी को बाष्पीकृत कर लीजिए, यानी कि धूप में रख दीजिए। वहाँ से क्या हो जाएगा, पानी जो है बाष्प बन बन के उड़ जाएगा और उसमें मौजूद नमक एक बार फिर से ढेले के रूप में, ठोस के रूप में प्राप्त हो जाएगा। लेकिन अब उस ठोस में किसी भी प्रकार का अशुद्धि नहीं है, यानी कि कोई पत्थर कंकड़ नहीं है। ठीक है, आप उसको एक बार फिर से पीस लीजिए और जो आपको प्राप्त होगा वो नमक प्राप्त होगा। ठीक है, तो जो यहाँ पे व्यापारिक स्तर पे नमक बनाया जाता है वो इस तरीके से बनाया जाता है जैसा कि मैंने अभी बताया। ठीक है, यानी कि समुंदर के पानी से, क्योंकि समुंदर के पानी में बहुत अधिक मात्रा में sodium chloride पाया जाता है। ठीक है बच्चे, तो उम्मीद है कि समझ में आया होगा ये चीज़। ठीक है, अब ये जो नमक है ना, इसके भी कई प्रकार हैं। जैसे कि एक नमक है उसको कहा जाता है सेंधा नमक। सेंधा नमक को कई कई जगहों पे काला नमक भी कहा जाता है, क्योंकि इसका जो कलर है ना वो थोड़ा सा भूरा रंग का होता है, तो लोग इसको काला नमक कह देते हैं। ठीक है, तो ये ज़मीन के अंदर से मिलता है, है ना, जिस तरीके से खादान मतलब माइंस वगैरह होता है ना, पत्थरों से मिलता है ये।
तो खुदाई कर करके माइंस से, मतलब खदानों से निकाला जाता है। और इसमें अशुद्धि के रूप में देखो नमक तो होता ही है, यानी कि sodium chloride होता है, लेकिन अशुद्धि के रूप में इसमें लाल चिकना मिट्टी मिला हुआ रहता है, लाल चिकनी मिट्टी मिला हुआ रहता है, जिसके वजह से ये जो नमक है ना उसका कलर भूरा हो जाता है, ठीक है। और मिट्टी है तो मिट्टी का हम लोग कहते हैं ना खुशबू सौंधा होता है, गांव देहात में कहा जाता है सौंधी खुशबू होती है उसकी, इसीलिए उसी नाम के आधार पर इसका नाम क्या पड़ गया, सेंधा नमक पड़ गया, ठीक है। अब चूंकि वो कलर में थोड़ा सा ब्राउन होता है इसलिए उसको किस नाम से पुकारते हैं, काला नमक के नाम से भी पुकारा जाता है। तो एक तो ये हो गया। दूसरा आपको कभी-कभी पूछ सकता है कि आयोडीन युक्त नमक से आप क्या समझते हैं, आयोडीन युक्त नमक। तो आयोडीन क्या है, एक तत्व है जो कि हमारे शरीर को थोड़ा सा मात्रा में चाहिए। अगर ये आयोडीन हमारे शरीर को नहीं मिले तो हमारे शरीर में एक बीमारी हो जाता है जिसे घेघा रोग कहते हैं। ये जो गला है ना वो थोड़ा सा फूल जाता है ना, उससे कोई परेशानी नहीं होता, लेकिन देखने में थोड़ा अजीब लगता है और बीमारी तो आखिर बीमारी ही होता है, ठीक है जी। तो आयोडीन के कमी से हम लोगों को एक बीमारी हो जाता है, ठीक। तो अब हम लोग क्या करें, आयोडीन तो चाहिए, तो क्या बाहर से आयोडीन लें और खा लें? नहीं, उसके लिए एक उपाय किया गया कि नमक में ही क्यों ना आयोडीन मिला दिया जाए। तो वैसा नमक जिसमें आयोडीन मिला रहे उसे क्या कहते हैं, आयोडीन युक्त नमक कहते हैं। और सिर्फ आयोडीन नहीं रहता है, जैसे देखिए हमने नमक लिया, नमक यानी कि sodium chloride लिया और इसमें पोटेशियम आयोडाइड मिला देते हैं, के से पोटेशियम, आई से आयोडीन, ठीक है। तो जो नमक बनता है वो नमक कहलाता है आयोडीन युक्त नमक, ठीक है बच्चों। तो वैसा नमक जिसमें आयोडीन मिला हुआ रहे उसे क्या कहते हैं, आयोडीन युक्त नमक कहते हैं। तो नमक के बारे में बस हमें इतना ही पढ़ना था, ऐसा नहीं कि नमक पीछा छोड़ देगा। अभी एक और टॉपिक अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है kastik soda. तो kastik soda जो है वो पूरा का पूरा नमक एक बार फिर से हम लोगों को पढ़ने के लिए कहेगा, ठीक है, क्योंकि नमक से ही kastik soda का निर्माण होता है, ठीक। तो इसके बारे में इतना ही पढ़ना था, कास्टिक के बारे में हम लोग बाद में पढ़ लेते हैं। तो आप लोग इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए। अगला हम लोग यहाँ पे लवण देखने वाले हैं। तो अब जो हमें अगला लवण पढ़ना है उसका नाम है सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसे हम लोग kastik soda के नाम से भी जानते हैं। अगर हम बात करें उसके सूत्र का तो उसका सूत्र होता है N A O H, sodium hydroxide, ठीक है जी। अब हम लोग ये देखेंगे कि ये सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता कैसे है, ठीक है जी। तो बनाने की जो विधि है उसका एक नाम है क्लोर एल्कली विधि। इस विधि में क्या होता है, हम लोग sodium chloride का जलीय विलयन लेते हैं, यानी कि यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, एक बर्तन लिया और इस बर्तन में sodium chloride मतलब नमक, जो अभी हम लोगों ने पढ़ा था ना, अभी बताए तो थे कि नमक पीछा नहीं छोड़ेगा अभी, तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, नमक वाला पानी भर लेते हैं, ठीक है, मतलब ऐसा पानी जिसमें नमक मिला हुआ रहे। और इसमें बैटरी के दो ध्रुव होते हैं, हम लोग जानते हैं कैथोड होता है और एनोड होता है। तो बैटरी के दो इलेक्ट्रोड इस तरीके से इसमें डाल दिया जाता है, यहाँ पे ये नहीं रहेगा, ठीक है, और ये दो इलेक्ट्रोड इस तरीके से इसमें रहते हैं, ठीक है बच्चों, और इन दोनों को इस तरीके से बैटरी से जोड़ दिया जाता है। ये इसको बैटरी के धन ध्रुव से जोड़ दिया और इसको बैटरी के ऋण ध्रुव से जोड़ दिया। अब ये चूंकि इस पे धन आवेश है तो ये धन आवेशित हो जाएगा और इस पे ऋण आवेश है यहाँ पे तो ये क्या हो जाएगा, ऋण आवेशित हो जाएगा। जो धन आवेशित होता है उसे एनोड कहते हैं और जो ऋण आवेशित होता है उसे कैथोड कहते हैं। अब आप लोग कहोगे सर इसका हिंदी, तो हिंदी भी एनोड कैथोड ही कहा जाता है, ठीक है बच्चे। अब होगा क्या, तो नमक जो है वो सोडियम और क्लोरीन से मिलकर बना हुआ है। जैसे ही आप इसमें बिजली डालोगे ना, बिजली प्रवाहित करोगे तो ये सोडियम आयन और क्लोरीन आयन में बदल जाता है। मतलब जैसे ही बिजली प्रवाहित होगा तो यहाँ पे सोडियम का प्लस आयन और क्लोरीन के माइनस आयन ढेर सारे ऐसे अलग हो जाएंगे, ठीक है। अब क्या होगा, तो यहाँ पे दो अभिक्रियाएं होती हैं, एक अभिक्रिया एनोड पे होता है और एक अभिक्रिया कैथोड पे होता है। तो हम लोग सबसे पहले एनोड पे देखते हैं, ठीक है, कि एनोड पे क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए एनोड पर, एनोड पर क्या, एनोड पर प्लस आवेश है, तो प्लस के पास कौन जाएगा, ये प्लस जाएगा नहीं, प्लस और प्लस एक दूसरे को धक्का लगाते हैं, तो इस प्लस पे ये नहीं जाएगा, तो कौन जाएगा, क्लोरीन, ठीक है। तो ये जो क्लोरीन है जिसपे कि माइनस आवेश है वो यहाँ पे जाएगा और अपना इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन इसने इसको दे दिया तो किस में बदल जाएगा, ये क्लोरीन के परमाणु में। और हम सब लोग जानते हैं कि क्लोरीन जो है वो एक पीस नहीं रहता, हमेशा सी एल टू के फॉर्म में रहता है, है ना। तो ये क्या करेगा, इसका दो अणु इस तरीके से जाएगा, मतलब दो आयन यहाँ पे जाएगा, है, और दो इलेक्ट्रॉन का त्याग करेगा और कर करके क्या बना देगा, सी एल टू, ठीक है बच्चे। तो ये जो अभिक्रिया होता है वो कहाँ होता है, एनोड पे होता है। तो एनोड पे हमें क्या मिल रहा है, क्लोरीन गैस मिल रहा है। वो यहाँ से इस तरीके से बुलबुला बना बना करके क्या हो जाएगा, बाहर निकलता चला जाएगा। हम लोग इसको इकट्ठा कर करके यूज में ले सकते हैं, बड़ी ही इंपॉर्टेंट गैस होती है ये। तो एक काम का चीज़ तो ये बन गया इस अभिक्रिया से। एक साधारण सा नमक लिया था हमने, सिर्फ बिजली डाले और उससे क्या मिलने लगा, क्लोरीन गैस मिलने लगा। अब देखिए कैथोड पे क्या होता है, हम इसको रब कर दे रहे हैं, यहाँ पे देख लेते हैं कैथोड पर।
तो कैथोड ये रहा, तो कैथोड पे कौन जाएगा? सोडियम आयन जाएगा, क्योंकि माइनस के पास कौन जाएगा? प्लस जाएगा। अब ये प्लस में है, ये इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा, ठीक है, और इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके क्या बना देगा? सोडियम। ये आयन तो था, इलेक्ट्रॉन ले लिया तो सोडियम का परमाणु बना देगा। अब देखिए दो इलेक्ट्रॉन मुक्त हो रहा था तो यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन ये लेगा, तो इसके लिए इसके दो आयन चाहिए, तो जो बनेगा वो सोडियम का दो परमाणु बनेगा, ठीक है। आप दो चाहो तो मत लिखो, कोई दिक्कत नहीं है, लिख दोगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन बन रहे थे तो उसी को हमने यहाँ पे खपा दिया, ठीक है बच्चे, और ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है। अब देखिए यहाँ पे जो सोडियम बनता है, ये सोडियम कहाँ है? पानी में ही बन रहा है ना, तो ये सोडियम जो है वो पानी के साथ अभिक्रिया कर लेता है और पानी के साथ अभिक्रिया करके बनाता है सोडियम हाइड्रोक्साइड और प्लस में हाइड्रोजन गैस बनाता है। तो ये देखिए सोडियम हाइड्रोक्साइड बन गया, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? कास्टिक सोडा कहते हैं। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड यहाँ आकर के बनता है और साथ ही साथ हाइड्रोजन गैस मुक्त हो रहा है। अब ये फिर से एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। तो यहाँ पे कितना चीज़ बन रहा है? सबसे पहले क्लोरीन गैस बना, उसके बाद हाइड्रोजन गैस बने और ये तो बना ही बना। तो तीन चीज़ बन रहा है एक साधारण सा नमक से, और नमक में हमको करना क्या पड़ा, बस उसको पानी में डाल करके बिजली प्रवाहित कर दिए। ऐसा करने से तीन चीज़ बन रहा है और तीनों चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा इंपॉर्टेंट है कि इसके बहुत सारे यूज़ हैं और यूज़ अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो मैं अभी लिखने वाला हूँ उन तीनों के बारे में, लिख देता हूँ कि कौन-कौन से जगह पे उनका इस्तेमाल होता है, आप लोग उसको नोट कर लीजिएगा। सबसे पहले एक इसका, तो यहाँ पे देखिए मैंने इन सबों के नाम लिखे हैं और नीचे में इसका उपयोग लिखा हुआ है। आप लोग इसी तरीके से इसको ना एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। क्या है, सबसे पहले NaOH का उपयोग देखते हैं। तो NaOH का उपयोग साबुन और अपमार्जक बनाने में होता है। साबुन जिससे हम लोग नहाते हैं, कपड़ा धोते हैं, अपमार्जक क्या होता है, जिससे हम लोग कपड़ा धोते हैं, ठीक है। तो इसके बनाने में, है ना, साबुन और अपमार्जक को बनाने में NaOH का बहुत अधिक इस्तेमाल होता है, ठीक है, इसी के मदद से बनाया जाता है। इसके अलावा इसका जो दूसरा उपयोग है वो कागज उद्योग में है, ना, कागजों के फैक्ट्री में कागज बनाने के लिए NaOH का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा प्रयोगशाला में कई जगहों पे अभिकर्मक के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। प्रयोगशाला किसे कहते हैं? जहाँ पे मतलब रसायन शास्त्र को लेकर के कई तरह के प्रयोग किए जाते हैं, नए नए चीज़ें बनाई जाती हैं, तो उनमें कई जगहों पे अभिकर्मक के रूप में NaOH का इस्तेमाल होता है, ठीक है बच्चों। और भी बहुत सारे इस्तेमाल हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट तीन थे वो मैंने यहाँ पे लिख दिए। अब आते हैं H2 का उपयोग, यानी कि हाइड्रोजन का उपयोग। तो हाइड्रोजन का जो सबसे पहला उपयोग है वो है वनस्पति तेल, मतलब जो सब्जी से तेल निकलता है ना, उसको डालडा बनाने, जिसको हम लोग घी कहते हैं, घी बनाने में H का उपयोग होता है। H बोले तो हाइड्रोजन का उपयोग होता है। इसका जो दूसरा उपयोग है वो है अमोनिया बनाने में। अमोनिया क्या है? अमोनिया एक प्रकार का फर्टिलाइजर है जो कि खेतों में डाला जाता है, उससे उर्वरा शक्ति बढ़ती है खेतों की, ठीक है। और अमोनिया किससे बनता है? तो हाइड्रोजन के सहयोग से बनता है, तो अमोनिया के निर्माण में हो गया। और जो तीसरा है वो है औद्योगिक स्तर पर ईंधन के रूप में। ये क्या बात हुआ? तो हाइड्रोजन जो है ना एक फ्लेमेबल ये है, गैस है। फ्लेमेबल किसे बोलते हैं? जो जल सके। लेकिन ये इतना ज़्यादा अधिक जलता है और इतना ज़्यादा ऊर्जा देता है ना कि हम लोग घर पे इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। घर पे करेंगे तो एक्सीडेंट होने के चांसेस हैं। लेकिन फैक्ट्री में इसका उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है, बड़ी बड़ी मशीनें चलाई जाती हैं इसके उपयोग से। ठीक है बच्चे, तो औद्योगिक स्तर पर ईंधन के रूप में इसका इस्तेमाल होता है। तो दो चीज़ हमने देखा, और ये सभी चीज़ बना है किससे? मात्र एक साधारण नमक से। जो तीसरा चीज़ है वो क्लोरीन था। अब इसका उपयोग देख लेते हैं। तो क्लोरीन का सबसे बड़ा उपयोग है, क्योंकि ये एक पॉइजनस गैस है। तो पॉइजनस गैस क्या है? अगर हमारे लिए नुकसानदायक है तो जो कीड़ा मकोड़ा है, छोटे मोटे जो हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं, उसको तो ये मार ही देगा, है ना। तो पानी को साफ करने में, वातावरण को स्वच्छ रखने में, इन सब जगहों पर इसका इस्तेमाल होता है। इसके अलावा भी बहुत से जगह हैं जहां पे इसका इस्तेमाल होता है। जैसे ये कपड़ा एवं कागज को विरंजित करने में उपयोग में आता है। विरंजित मतलब मान लो कि ये कपड़ा है, ये क्या ब्लू कलर का कपड़ा है, इसका कलर धीरे धीरे खराब हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको फिर से मतलब विरंजित कर सकते हैं। इसका ब्लू वाला कलर है ना, उसको निकाल देंगे, क्लोरीन गैस डाल देंगे तो ब्लू कलर साफ हो जाएगा, बिल्कुल व्हाइट हो जाएगा, और फिर से इस पर डाई मार देंगे। डाई मारने का मतलब फिर से कलर कर देंगे तो ये नया जैसा दिखने लगेगा, ठीक है। तो मतलब पहले वाले कलर को फिर से सफ़ेद बनाने में किसका इस्तेमाल होता है, सी एल टू का इस्तेमाल होता है, ठीक है। और इस अभिक्रिया को विरंजित करना कहते हैं। कागजों को भी उसी तरीके से विरंजित किया जाता है। बहुत सारा कागज़ आप देखे होंगे कि येलो है तो कोई पिंक है, उन कागज़ों को फिर से सफ़ेद बनाने के लिए क्लोरीन गैस मार दीजिए, वो क्या हो जाएगा, सफ़ेद हो जाएगा। इसके अलावा पेयजल को शुद्ध करने में, मतलब जो पीते हैं पानी ना, उसमें क्लोरीन गैस डाल दीजिए, वो क्या हो जाएगा, शुद्ध हो जाएगा। जो भी उसमें अशुद्धि है वो मर जाएगा, कीड़ा मकोड़ा है खत्म हो जाएगा। इसके अलावा एक बहुत ही अच्छा चूर्ण होता है जिसका औद्योगिक स्तर पे बहुत इस्तेमाल होता है साफ सफाई में, उसको कहा जाता है विरंजक चूर्ण। और विरंजक चूर्ण बनाने के लिए क्लोरीन गैस का इस्तेमाल होता है, ठीक है। इसके अलावा और भी इनके इस्तेमाल हैं, जैसे स्विमिंग पूल है, बहुत सारा गंदगी आ जाता है, तरह तरह के लोग जाते हैं इसमें नहाने के लिए, तो इसको साफ करने के लिए क्लोरीन गैस उसमें डाल दीजिए, उसमें जो भी अशुद्धि होगा या तो फिर जो छोटे मोटे हानिकारक ये आ जाते हैं, है ना, पिल्लू वगैरह आ जाते हैं, कीड़े मकोड़े आ जाते हैं, वो सब के सब इससे क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे, ठीक है। तो सफाई हो जाएगा स्विमिंग पूल की सफाई में। इसके अलावा क्लोरोफ्लोरोकार्बन नाम का एक यौगिक है, इसको बनाने में, पीवीसी पाइप बनाने में, इन सबों के निर्माण में क्लोरीन का इस्तेमाल होता है, ठीक है बच्चे। तो आप लोग इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम लोग बढ़ते हैं अगले लेवल की ओर। तो अब जो हम लोग अम्ल पढ़ने वाले हैं उसका नाम है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट, दो नाम है इसका, ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट या तो फिर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। और इसका एक बड़ा ही प्यारा नाम है खाने का सोडा, ठीक है, जो हम लोग खाने में इस्तेमाल करते हैं ना, चीज़ों को फुलाने के लिए या तो क्रिस्पी बनाने के लिए, मतलब कि कुरकुरा बनाने के लिए, उसे क्या कहते हैं, खाने का सोडा कहते हैं, उसी के बारे में पढ़ना है। ठीक है जी, तो सबसे पहले उसका सूत्र देखते हैं। तो सूत्र हो जाएगा sodium hydrogen carbonate N A H C O three, ये हो जाएगा इसका सूत्र। अब ये बनता कैसे है, बनाने की विधि, तो बनाने की विधि का एक नाम है अमोनिया सोडा विधि या तो फिर साल्वे विधि। इसमें होता क्या है, इसमें हम लोग क्या करते हैं, sodium chloride का अभिक्रिया कराते हैं जल, कार्बन डाइऑक्साइड और साथ ही साथ अमोनिया के साथ। इन चारों को एक साथ मिलाते हैं, प्रॉपर कंडीशन देते हैं जिस तरीके से मिलाना होता है। अभी आपको ये प्रोसीजर नहीं पढ़ना है तो आप लोग उसके पीछे मत जाइए, बस ये जानिए कि ये चार चीज़ों को एक साथ मिलाते हैं तो जो बनता है वो बनता है अमोनियम chloride N H four C L और साथ ही साथ बनता है sodium हाइड्रोजन कार्बोनेट। इसी को क्या कहा जाता है, खाने का सोडा। ठीक है बच्चे, तो हम लोगों ने देखा कि ये बनता कैसे है। इसके बाद अब हम लोग देख लेते हैं थोड़ा सा इसके गुण के बारे में। ऐसे गुण ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जितना कि इंपॉर्टेंट है इसका उपयोग। ठीक है, तो गुण अगर आप लोग नहीं भी याद रखते हो कोई दिक्कत नहीं है। गुण है इसका कि ये नेचर में क्षारीय होता है। ठीक है, मतलब स्वाद में ये कैसा होगा, कड़वा होगा। अब चूंकि ये क्षारीय है तो इसका स्वाद तो कड़वा हो ही गया, साथ ही साथ इसका पीएच मान जो होगा वो क्या होगा, सात से ज़्यादा होगा, अधिक होगा। और इसका एक दूसरा गुण है कि अब ये क्षारीय है तो ये अम्लों के साथ अभिक्रिया करके क्या करेगा, अम्लों के गुणों को उदास कर देगा, मतलब अम्लों को उदासीन करने का गुण होता है इसमें। और क्या होता है, साथ ही साथ अम्लों को उदासीन तो करता ही है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस करता है। जैसे देखिए एक अम्ल के साथ अभिक्रिया दिखाया है मैंने, sodium hydrogen carbonate लिया और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लिया, अभिक्रिया हुआ तो इसका सोडियम और इसका क्लोरीन दोनों अभिक्रिया करके sodium chloride बनाया, कार्बन डाइऑक्साइड बनाया और थोड़ा सा मात्रा में जल का निर्माण हुआ। ठीक है, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड का भी निर्माण करता है। तो ये इसका गुण हो गया। और भी गुण होंगे आपके बुक में दिया हुआ होगा, बस उसको लिखना है, रट लीजिए, और उसमें कुछ है नहीं। ठीक है, मेन है इसका उपयोग। उपयोग क्या है, तो इसका जो सबसे बड़ा उपयोग है ना वो है बेकिंग पाउडर बनाने में। अब ये सवाल उठता है बेकिंग पाउडर क्या है, तो जो ये मतलब बेकरी उद्योग है, बेकरी उद्योग किसको कहते हैं, जहाँ पे बिस्किट वगैरह बनाए जाते हैं। तो बिस्किट जो होता है या जो केक होता है वो फूला हुआ होना चाहिए। ठीक, तो जो फूलता है ना वो किसके मदद से फूलता है, इसी सोडे के मदद से फूलता है। ठीक है, तो बेकरी उद्योग में जो पाउडर का इस्तेमाल होता है उसे बेकिंग पाउडर कहते हैं। और बेकिंग पाउडर किससे बनता है, sodium hydrogen carbonate या तो फिर कह सकते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट से। ठीक है बच्चे, अब होता क्या है उसमें, इस अभिक्रिया में होता क्या है कि वो क्या हो जाता है, फ्लफी हो जाता है, मतलब कि थोड़ा सा ऐसे फूल सा जाता है। क्या हो जाता है बेकिंग पाउडर में, पहले देखते हैं कि बेकिंग पाउडर क्या होता है। तो ये जो बेकिंग पाउडर है ना, बेकिंग पाउडर, तो ये दो चीज़ों का मिश्रण होता है। कौन कौन सा? सबसे पहले तो ये बोले तो सोडियम बाई कार्बोनेट, और इसमें एक अम्ल रहता है जिसको हम लोग कहते हैं टार्टरिक अम्ल, जो कि इमली में पाया जाता है। ठीक है, ये जो खाने वाला सोडा आप लोग लेके आते हो ना, ये दुकान में मिलता है, आप लोग दुकान से खाने का सोडा लाओ और उसमें इमली का रस निचोड़ दो तो जो बन जाएगा वो क्या बन जाएगा, बेकिंग पाउडर बन जाएगा। वो केक वगैरह में आप लोग उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, इन दोनों का मिक्सचर होता है। अब देखिए होता क्या है, तो बेकिंग पाउडर क्या है जी, ये N A H C O three, ये हो गया खाने का सोडा। अब चूंकि ये अम्ल है तो अम्ल से क्या मिलता है, हाइड्रोजन आयन मिलता है। ठीक है, अम्ल का यही तो काम है कि जैसे ही पानी में जाएगा हाइड्रोजन आयन मिलेगा, हमने जाना है अम्लों के बारे में। ठीक है, तो जब ये अभिक्रिया करता है तो अभिक्रिया करने से क्या होता है कि यहाँ पे बनता है कार्बन डाइऑक्साइड, साथ ही साथ थोड़ा सा पानी बनता है और एक चीज बनता है, है ना, एक लवण बनता है जिसको कहा जाता है सोडियम टार्टरेट। ठीक है, तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बना है ना, ये क्या होता है, वहां से बाहर निकल जाता है। मान लीजिए कि आप इस बर्तन में केक बना रहे हैं, ठीक है, तो ऐसे आपने केक बनाया, ठीक, और उसमें ये वाला चीज़ डाल दिया, बेकिंग पाउडर डाल दिया, तो बेकिंग पाउडर जैसे ही इसमें जाएगा नीचे तो इसमें क्या बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनता है। तो ये जो गैस है वो यहाँ से इस तरीके से बाहर निकलेगा, तो रास्ते में जो भी रुकावट है ना वो उसको छेद करता हुआ ऊपर चला आएगा, जिसके वजह से थोड़े थोड़े से ये जो केक के कण है ना वो क्या हो जाएगा, उठ जाएगा। और जैसे ही उठेगा तो ये क्या हो जाएगा, थोड़ा सा ऐसे मोटा सा हो जाएगा, फ्लफी सा हो जाएगा। ठीक है जी, तो कार्बन डाइऑक्साइड के बनने के वजह से ही केक वगैरह क्या हो जाता है, मोटा हो जाता है, फूल जाता है, फ्लफी हो जाता है, जो मर्जी वो कह लीजिए। ठीक है बच्चों, और इसके अलावा सोडियम टार्टरेट बनता है। सोडियम टार्टरेट क्या है, एक लवण है, ये जल बनता है। अगर ये वाला चीज़ नहीं बनता, अगर इमली नहीं मिलाते तो क्या होता, ठीक है, तो हम सब लोग जानते हैं कि ये क्या है, स्वाद में कड़वा है, क्योंकि ये क्षारीय है। ठीक है, तो स्वाद में कड़वा तो जो हमारा केक है वो भी क्या हो जाता, कड़वा हो जाता। तो उसके कड़वाहट को दूर करने के लिए हमने क्या मिला दिया है, एक अम्ल मिला दिया है। अम्ल क्या करेगा, इसके कड़वाहट से इसके क्षारीयपन जो है, है ना, खारापन जो है, कुछ भी कह सकते हो, खारापन तो नहीं कह सकते, लेकिन क्षारीयपन जो है उससे अभिक्रिया करके क्या कर देता है, एक उदासीन लवण का निर्माण कर देता है, सोडियम टार्टरेट। इसमें कोई गुण नहीं होता, ना तो ये अम्लीय होता है ना ही ये क्षारीय होता है। तो पहला गुण हो गया बेकिंग पाउडर बनाने में उपयोग, नॉट गुण बट उपयोग, बेकिंग पाउडर बनाने में इसका उपयोग होता है। दूसरा जो इसका उपयोग होता है वो होता है एंटासिड के रूप में। अब ये एंटासिड क्या है, तो एंटासिड जो होता है जैसे हम लोग कुछ खा लेते हैं ज़रूरत से ज़्यादा, तो हमारे जो पेट में ये जो अम्ल बनता है एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का निर्माण होता है खाने को पचाने के लिए, तो वो ज़रूरत से ज़्यादा बनने लगता है। और जब वो अम्ल ज़्यादा बनने लगता है तो हमारा पेट जो होता है वो अम्लीय हो जाता है, ठीक है। फिर खट्टे डकार आते हैं, तरह तरह के उल्टी सीधी बीमारियां होना चालू हो जाता है। तो उसके अम्लीयता को कम करने के लिए हम जिस दवा का इस्तेमाल करते हैं उसे एंटासिड कहते हैं। तो एंटासिड बनाने में भी किसका इस्तेमाल होता है, खाने के सोडा का इस्तेमाल होता है। जैसे आप बाजार जाते हो, इनो लेके आते हो, ठीक है, तो इनो क्या है, एक प्रकार का एंटासिड है। आप जैसे ही उसको खाते हो ना तो आपका पेट का जो अम्लीयता है, जो गुड़गुड़ है, वो क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। तो क्या आप जानते हैं कि इनो में होता क्या है? तो इनो में ये जो पाउडर है ना, कौन सा, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, मतलब कि खाने का सोडा। मैं यहाँ पे खाने का सोडा थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा तो सिर्फ ये लिख दे रहा हूँ N A H C O three, और इसमें सीट्रिक अम्ल मिला दीजिए। अब आप लोग कहोगे सर ऐसा ऐसा चीज़ बताते हैं कि हम लोग मिलाएंगे कहाँ से, कहाँ से लाएंगे ये सीट्रिक अम्ल? तो सीट्रिक अम्ल नींबू के रस को सीट्रिक अम्ल कहा जाता है। तो खाने का सोडा लीजिए, एक नींबू निचोड़ दीजिए, अब वो क्या बन गया, इनो बन गया। उसका इस्तेमाल आप कर सकते हो, पानी में घोल के पी लीजिए, बन गया इनो, कुछ पैसे बच गए आपके, ठीक है जी। तो ये हो गया सीट्रिक अम्ल। ये जो है इन दोनों का मिक्सचर को हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं इनो। इसी को हम लोग पीते हैं और पेट की अम्लीयता को क्या करते हैं, दूर करते हैं। तो देखो इनो बनाने में भी किसका इस्तेमाल हो रहा है, इसका इस्तेमाल हो रहा है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का, या तो कह सकते हैं सोडियम बाई कार्बोनेट का, ठीक। इसके अलावा एक और उपयोग है, वो है कि व्यंजन को, मतलब कि रसोई घर में व्यंजन को कुरकुरा बनाने में, क्रिस्पी बनाने में, है ना, कुरकुरा बनाने में। तो टोटल तीन उपयोग हो गया, और भी उपयोग है लेकिन ये तीन इंपॉर्टेंट है, तो ये तीनों आप लोग लिख लीजिए। आप लोग इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कहीं पे कोई दिक्कत है तो पूछ भी सकते हैं। तो अब जो हमें पढ़ना है लवण, उसका नाम है sodium carbonet. इसको हम लोग धोने का सोडा भी कहते हैं। इसका जो सूत्र हो गया वो हो गया sodium carbonet और इंटू में, मतलब यहाँ पे गुना का चिन्ह के साथ कह सकते हो, दस अणु रहता है जल का। अगर हम इसके अनुसार इसका ये नाम लिखें तो हो जाएगा sodium carbonet, और दस को क्या बोलते हैं, डेका बोलते हैं, और इसको क्या बोलते हैं, हाइड्रेट बोलते हैं, तो डेका हाइड्रेट। तो ये नाम भी अगर कहीं पे आपको दिखे तो फिर समझ जाना कि धोने का सोडे के बारे में ही कहा जा रहा है, ठीक है। sodium carbonet 10 के लिए डेका और एच टू ओ को हाइड्रेट कहते हैं, तो ठीक है, डेका हाइड्रेट हो गया, तो इसी का नाम हो गया। अब हम लोग बात करेंगे बनाने की विधि, ये किस प्रकार से बनता है। तो वही पुराना विधि है, अमोनिया सोडा विधि या तो साल्वे विधि। हम लोग जानते हैं कि इस विधि में क्या होता है। यहाँ पे हम लोग लेते हैं sodium chloride यानी कि नमक, और इसका भी क्रिया कराते हैं जल के साथ, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ और साथ ही साथ अमोनिया के साथ। तो बनता क्या है यहाँ पे, यहाँ पे बनता है अमोनिया अमोनियम क्लोराइड और साथ ही साथ sodium hydrogen carbonet. ठीक है बच्चे, इतने में कोई दिक्कत नहीं है, sodium hydrogen carbonet बना दिया, इससे हमें कोई मतलब नहीं। ये वाला चीज ये तो पिछले बार भी बना था, है ना। अब इस चीज को पकड़ेंगे sodium बाई कार्बोनेट, इसका दो नाम है, sodium bi कार्बोनेट भी कह सकते हैं, sodium hydrogen carbonet भी कह सकते हैं। और इसको हम लोग 100 डिग्री सेल्सियस से गर्म करते हैं। जब भी किसी चीज़ को गर्म करते हैं ना तो ऊपर में एक त्रिभुज बना दिया कीजिए, इसका मतलब है कि उसको गर्म किया जा रहा है। तो जब गर्म करेंगे ना तो बनेगा sodium carbonet और प्लस में थोड़ा सा मात्रा में जल बनेगा और कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा। ये देखिए sodium carbonet बन चुका है, इसमें सिर्फ जल के 10 अणु लगाने हैं। तो 10 अणु कैसे लगेगा? ये sodium carbonet को वायु में छोड़ दीजिए। अब वायु में नमी होता है तो उस नमी को ये सोख लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा और उसका 10 अणु ये अपने अंदर ले लेगा। ठीक है, तो ये क्या है? पानी है। तो पानी तो किसी चीज़ को भी गीला करता है, तो क्या इसको भी क्या गीला कर देगा, मुलायम कर देगा? नहीं, ये जो पानी है ना वो इसको क्या करता है, क्रिस्टलाइन करता है। अब आप लोग जब क्लास ट्वेल्व में जाओगे तो पढ़ोगे कि ठोस चीज़ें जो होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं, एक क्रिस्टलीय ठोस होता है, एक अक्रिस्टलीय ठोस होता है। ठीक है, तो ये क्रिस्टलीय रूप प्रदान करता है, गीला नहीं करता। ठीक है, अब क्रिस्टल और अक्रिस्टल में अभी हम लोगों को नहीं फंसना है, छोड़ दीजिए। ठीक है, तो ये बन गया, इसका निर्माण हो गया। गुण क्या होता है? हल्का सा क्षारीय होता है, क्षारीय है तो पीएच मान इसका क्या होगा, सात से ज़्यादा होगा, है ना। ये सारा कुछ होता है। तो गुण मैं यहाँ पे नहीं लिख रहा हूँ, छोड़ दीजिए उसको। आगे बढ़ते हैं, उपयोग देखते हैं कि इसका उपयोग क्या है। जैसा कि इसका नाम है, नाम क्या, धोने का सोडा, तो धोने का काम आएगा। तो सबसे पहले कपड़ा धोने में इसका उपयोग होता है। इसके अलावा कागज बनाने में, कांच बनाने में और साबुन बनाने में भी इसका उपयोग होता है। इसके अलावा एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, जल का खारापन, जो कि अस्थाई खारापन जो होता है उसको दूर करने में भी इसका उपयोग होता है। खारापन, खारा जल किसको कहते हैं? वैसा पानी जिसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के लवण उपस्थित रहें उसको क्या कहा जाता है? खारा पानी कहा जाता है। तो उसमें साबुन काम नहीं करता है। ठीक है, तो अपमार्जक जो बनता है ना वो इसी से बनता है। ठीक, तो उसका खारापन दूर करने के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो इतना चीज़ हो गया sodium carbonet के बारे में, यानी कि धोने के सोडा के बारे में। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कहीं पे कोई दिक्कत है कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अब जो हम लोग अगला लवण पढ़ने वाले हैं उसका नाम है विरंजक चूर्ण। ये जो जितने भी लवण हम लोगों ने पढ़े हैं उनमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है विरंजक चूर्ण, और इसके अलावा एक और है, मतलब इंपॉर्टेंट में से एक है ये कह सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं इसके। तो आइए देखते हैं विरंजक चूर्ण क्या होता है। तो विरंजक चूर्ण जो है उसका सूत्र होता है सी ए ओ सी एल, ये ब्रैकेट के अंदर में है और इनटू में सी एल है। अगर आप लोग इसको लिखना चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं कि ये तो सी ए हो गया ओ सी एल को सी एल से गुना कर देंगे तो ओ को ओ छोड़ दो और सी एल और सी एल मिलके क्या हो जाएगा, सी एल टू हो जाएगा। ठीक है, इसका नाम क्या हो जाएगा, अगर हम लोग ये देखें तो सी ए के लिए हो जाएगा कैल्शियम, सी छूट गया, हाँ कैल्शियम, ऑक्सीजन के लिए क्या हो जाएगा ऑक्सी, और सी एल के लिए क्लोराइड। तो इसका नाम हो गया कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड हो गया। ठीक है, अब हम लोग बात कर लेते हैं कि ये बनता कैसे है। तो बनाने की विधि, तो इसके लिए शुष्क बुझा हुआ चूना लीजिए। शुष्क बोले तो कड़ा, बुझा चूना लेना है। बुझा मतलब जिसमें कोई आग वगैरह नहीं लगा हुआ है वो। तो बुझा हुआ चूना क्या बोले तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये क्या है, बुझा हुआ चूना है। तो शुष्क बुझा हुआ चूना पे 40 डिग्री टेम्परेचर पे थोड़ा सा इसको गर्म कीजिए, कितना, 40 डिग्री टेम्परेचर तक गर्म कीजिए और इस पे क्लोरीन गैस प्रवाहित कर दीजिए। जैसे ही क्लोरीन गैस प्रवाहित करोगे तो बन जाएगा सी ए ओ सी एल का होल सी एल। या तो इसको ऐसे भी लिख दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है कि कैल्शियम, ऑक्सीजन और सी एल टू। ठीक है, ये भी विरंजक चूर्ण लिखा हुआ है, ये भी विरंजक चूर्ण लिखा हुआ है। तो बनाने का विधि हो गया कि शुष्क बुझे हुए चूने पे 40 डिग्री टेम्परेचर पे क्लोरीन गैस जब प्रवाहित किया जाता है तब विरंजक चूर्ण का निर्माण होता है। ठीक है बच्चों, अब हम लोग बात कर लेते हैं इसका उपयोग का। और एक चीज और, इसका फॉर्मूला बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में अक्सर एक नंबर में पूछा करता है, तो फॉर्मूला याद जरूर रखिएगा। इस रूप में भी पूछ सकता है, इस रूप में भी पूछ सकता है। उपयोग क्या है जी, उपयोग है इसका कीटाणुनाशक के रूप में। कीटाणुनाशक मतलब जो कीटाणुओं को मार देता है। ठीक है, अब देखिए होता क्या है, किस तरीके से ये चीज लेते हैं, कैल्शियम ऑक्सीजन क्लोराइड। कीटाणुनाशक में मतलब कि मान लो कि बहुत ज़्यादा कचरा कहीं पे फैल गया, कूड़ा फैल गया है, तो सरकार एक दवा का छिड़काव करती है। आप लोगों ने देखा होगा व्हाइट कलर का दवा होता है, उसको छींट देते हैं तो बड़ा बदबू भी आता है उससे। ठीक, तो वो होता क्या है, विरंजक चूर्ण होता है। ठीक है, उसको छींट देते हैं। छींटने से क्या होता है, ये वाला चीज़ को हमने छींटा तो हवा में कार्बन डाइऑक्साइड है कि नहीं है, है, तो कार्बन डाइऑक्साइड इसके साथ अभिक्रिया कर लेता है और अभिक्रिया करके बनाता है कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि चूना। कुछ देर के बाद इस दवा को छींटने के कुछ देर के बाद आप लोग क्या कर सकते हो, जो चूना बना हुआ रह जाता है ना, उसको उठा के खैनी में डाल के खा सकते हैं, चूना बन जाता है वो चीज़। ठीक है, तो कैल्शियम कार्बोनेट बन जाता है और साथ ही साथ क्लोरीन गैस मुक्त होता है। यही क्लोरीन गैस जो हम लोग जानते हैं कि ये पॉइजनस है, किसी भी चीज़ को मारने का दम रखता है, इंसान ज़्यादा जोर से सूंघ ले तो इंसान मर जाएगा। ठीक है, तो यही वाला चीज़ है जो कीटाणुओं को क्या कर देता है, मार देता है, और इसी की बदबू भी हम लोगों को मिलती है। ठीक, तो इस अभिक्रिया के जरिए ये कीटाणुओं का नाश करता है, तो कीटाणुनाशक के रूप में इसका इस्तेमाल होता है। इसके अलावा कागज बनाने में इस्तेमाल होता है, कपड़ा बनाने में नहीं, विरंजन करने में। विरंजन मतलब उसका रंग को उड़ाने में, कागज एवं कपड़ा के विरंजन में इसका इस्तेमाल होता है। इसके अलावा क्लोरीन गैस, जैसे देखिए क्लोरीन गैस बन रहा है ना, मान लीजिए कि कहीं से आपको ढेर सारा बना बनाया ये मिल जाए, क्या मिल जाए, विरंजक चूर्ण मिल जाए, तो आप उसके उससे विरंजक चूर्ण से क्लोरीन गैस बना सकते हो। और अगर आपके पास क्लोरीन गैस है तो उससे क्या बना सकते हैं, विरंजक चूर्ण बना सकते हैं। मतलब इससे ये बना सकते हैं और इससे ये बना सकते हैं। तो आप लोग कहोगे सर हमेशा ऐसा हो सकता है, इसमें कौन सी नई बात हो गई? तो नहीं बच्चे, हर बार ऐसा नहीं होता है। आप दूध से दही बना सकते हो लेकिन दही से दूध नहीं बना सकते, ठीक है। तो हर बार रिवर्सेबल नहीं है, लेकिन यहाँ पे रिवर्सेबल है। अगर आपको क्लोरीन गैस मिल जाएगा तो ये बना लोगे, और अगर ये मिल जाएगा तो क्या बना लोगे, क्लोरीन गैस बना लोगे, ठीक है। और कागज और कपड़ा का विरंजन तो हमने देख ही लिया था। और हाँ, यहाँ थे कि क्लोरीन गैस बनाने में इसका इस्तेमाल होता है, क्लोरोफॉर्म बनाने में। क्लोरोफॉर्म क्या है, ये बेहोशी की दवा होती है, चोर लोग इसका इस्तेमाल करता है। इतना तगड़ा क्लोरोफॉर्म मतलब ये बेहोशी की दवा है कि किसी के सामने आप रुमाल पे थोड़ा सा डाल लो अपने, उसके सामने जाके रुमाल ऐसे झाड़ दोगे ना, वो सांस लेगा, अगले सांस में बेहोश हो जाएगा, ठीक है, है ना, उसमें होश आवाज़ खो देगा, इतना तगड़ा दवा है ये। तो ये भी बनता है इसी से, मतलब क्लोरीन गैस मिल गया। अब क्लोरीन गैस के मदद से हम लोग क्या कर सकते हैं, क्लोरोफॉर्म बना सकते हैं। इसका वीडियो हम लोगों ने बना रखा है, मैंने बना रखा है, चैनल पे जाके देख सकते हैं, चैप्टर नंबर फोर में है सब कुछ पढ़ने के लिए। और भी जो क्लोरीन से संबंधित जितने भी प्रोडक्ट हैं वो सब कुछ हम लोग यहाँ पे बना सकते हैं, तो उसके लिए इत्यादि लिख दिया, ठीक है। तो ये इसके उपयोग हो गए। कहीं पे कोई दिक्कत है तो कमेंट करके पूछिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे बढ़ते हैं। तो अब जो हमें पढ़ना है लवण के बारे में, उसे कहते हैं plaster of peris, POP। बड़ा ही इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। इसका भी एग्जाम में अक्सर ये जो फॉर्मूला है वो पूछा जाता है, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट लवण है, जैसे कि विरंजक चूर्ण है ना, उतना ही इंपॉर्टेंट ये भी है। तो ये थोड़ा सा ध्यान से हम लोग इसको ज़रा पढ़ लेते हैं। इसका जो ये रासायनिक नाम का बात करें तो इसका रासायनिक नाम क्या हो जाएगा, कैल्शियम सल्फेट, आधा को कहा जाता है हेमी, और ये क्या है, हाइड्रेट, ठीक है। तो पूरा नाम हो जाएगा कैल्शियम सल्फेट हेमी हाइड्रेट। बनता कैसे है, तो बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे जिप्सम लेते हैं। जिप्सम आप लोग जानते होंगे, ठीक है। जिप्सम का फॉर्मूला होता है calcium sulphate into two H two O, ठीक है। ये हो गया जिप्सम। कहीं कहीं पे टेन लिखा हुआ रहता है, कोई दिक्कत नहीं है, टू से चलिए। और इसको हम लोग क्या करते हैं, गर्म करते हैं, तकरीबन 120 डिग्री सेल्सियस तक इसको गर्म करते हैं, काफ़ी सावधानी से। जब ऐसा करते हैं ना तो इसका निर्माण हो जाता है कैल्शियम सल्फेट और आधा एच टू ओ। इसी को क्या कहा जाता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस कहा जाता है। अब आप लोग कहोगे कि सर ये वाला चीज़ जल को आधा कैसे कर देगा, जल का अणु कभी आधा हो सकता है? आधा तो कभी होता नहीं। तो एक्चुअली ये वाला चीज़ ऐसे नहीं होता बल्कि ऐसे होता है। कैल्शियम सल्फेट जो होता है इसके दो अणु बनते हैं और पानी का एक अणु बनता है, ठीक है। इस तरीके से आप लोगों ने देखा होगा कि ऐसे वहाँ पे मतलब बुक वगैरह में इस तरीके से दिया हुआ है, ठीक है। तो होता यह है कि ये जो कैल्शियम सल्फेट है ना, और ये दो अणु रहता है, पानी एक अणु रहता है। तो देखिए कैल्शियम सल्फेट पानी को ये शेयर कर रहा है और ये शेयर कर रहा है, तो आधा इसके हिस्से में और आधा इसके हिस्से में। तो इसीलिए हम लोग इस तरीके से लिख देते हैं कि एक कैल्शियम सल्फेट के हिस्से में आधा अणु आता है पानी का, ठीक है। तो इस तरीके से लिख देते हैं। तो ये बन गया, मतलब जिप्सम को सावधानी पूर्वक 120 डिग्री सेल्सियस पे गर्म करने से प्लास्टर ऑफ पेरिस का निर्माण होता है, ठीक है। अब इसका उपयोग कहाँ होता है, तो उपयोग बड़ा ही ज़्यादा है इसका, बड़ा वास्ट उपयोग है। सबसे पहला उपयोग है आजकल के डेट में मूर्तियों को बनाने में, है ना, मूर्तियों या मूर्तियाँ बनाने में, ठीक है। उसके बाद मतलब कि घरों, घर के दीवारों पर, घर के दीवारों पर, दीवारों पे नहीं करवाते हम लोग प्लास्टर ऑफ पेरिस, पीओपी करवाते हैं ना, तो वहाँ पे भी इसका उपयोग है। तीसरा और सबसे जो प्रमुख उपयोग है वो है हड्डियों को जोड़ते समय, हड्डी कैसे लिखाएगा, हाँ ठीक लिख रहे हैं, लिख लेना आप लोग, है ना, हड्डियों को जोड़ने में, मतलब जब भी हड्डी वगैरह किसी का टूट जाता है तो उस पर प्लास्टर चढ़ाते हैं, ठीक है। तो प्लास्टर जो चढ़ता है ना वो प्लास्टर ऑफ पेरिस ही होता है, ठीक है बच्चों। तो ये इसका कुछ उपयोग हो गया। तो इस तरीके से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हमारा जो ये चैप्टर नंबर टू है वो समाप्त होता है इसी के साथ। अगर कुछ रह गया है जो मैं नहीं पढ़ा पाया हूँ, है ना, किसी कारण बस छूट गया, तो कमेंट करके बोलिएगा। समझ में नहीं आया तो भी कमेंट करके बोलिए, मज़ा आया तब भी कमेंट करके बोलिए, और अगर सच में मज़ा आया तो, तो अपने दोस्तों के पास जम के शेयर कीजिए। चैनल से ज़्यादा लाभ उठाना चाहते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि आगामी वीडियो जितने भी मेरे आएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you, thanks for watching. बने रहिए Sr classes के साथ।